नमस्कार डेली नुट जारखन में आप तमाम लोगों का स्वागत है पालू उठाव संगर समीती के जीला अत्यक्ष बने इकबाल खान जीला कॉरिनेटर बने मनीश कुमार गुपता संग्रक्षक बने छोटू चौबे और पसपीस चौबे गणवा शेतना पिट्रोल पंप के पास एक बैठक की गई जिस बैठक में सभी ट्रेक्टर ओनर छड़ सिमेंट ब्यवसाई लिफ्टर मसीन ब्यवसाई और मस्तूर की एक महतपून बैठक आईजित की गई इस बैठक में सेक्रो लोग उपस्तित थे बैठक में बालू उठाओ संगर समीती का एक गठन किया गया जिसके माध्यम से बालू के बारे में विचार विमर्ष किया गया और बालू के लिए एक कमीटी का गठन भी किया गया इस कमीटी में अध्यक्ष एकबाल खान, उपाध्यक्ष भोला चंदरवंसी, सचीव जितिंद्र दूबे, कोसा अध्यक्ष परदीप कुमार, संग्रक्ष छोटु चौबे, उर्क सतीस चौबे, जीला कॉडिनेटर मनेश कुमार गुपता, उप सचीव सारो खान, साह, कोसा इपध्यक्ष रसीद अनसारी, महमंंत्री चोटु सिंग, सहमंंत्री आनंप सिंग, मंत्री बाबो सिंग, कारजाले परभारी नूर आलम, संगटन सचीव पर्दीप चौबे को बनाया गया इसके अलावा जिला काज समी की सदस्य से बनाया गया मुन्ना अंसारी संसेर अंसारी सत्रूगन कुमार सफाकत अंसारी राजा खान जितिंद्र कुमार अर्विंद कुमार चिंटू कुमार जान कुमार चगमोहन महतो सुनील कुमार सतीस कुमार चौबे देवा नंसर्मा रु उठाओ के लिए छेत्रिय मंत्री सबिधायक मिथलेस कुमार ठाकुर एमुम सांसत बीडी राम से मुलाकात करके बालू समस्या का निदान करने के लिए जल्द ही कहा जाएगा। बालू नहीं मिलने की स्थिती में उपायुक को प्रात्ना पत्र दे करके सभी लोग बिल करके सड़क को जाम कर देंगे भूकरताल कर देंगे। इसका निर्ने लिया गया इस औसर पर अध्यक्ष अकबाल खान ने बताया कि बहुत जल्दी बिधायक और मंत्री से मिल करके बालू की समस्या को समाप्त किया जाएगा। मांगे नहीं माने जाने पर उपायोग को पत्र लिखकर हम सभी लोग रोड जाम भूक हरताल करने के लिए बात होंगे। उपाध्यक्ष भोला चंदरबंसी ने बताया कि बालू नहीं मिलने से कड़वा के मजदूर वर्ग में भुक मरी किस्तिती उत्पन हो गई है। सचीर जितेंदर दूबे द्वारा बताया गया कि मंत्री मित्रेस कुमार ठाकुर से मुबाइल पर वारता हुआ है। बालू की समस्या का बहुत जल्द हल निकाल लिया जाएगा। पुप सचीर सारोखान ने बताया कि बालू नहीं मिलने से हम ट्रेक्टर मालिक गाड़ी के किस्त नहीं भर पा रहे हैं जिससे हम सभी की गाड़ी खीचने का डर सता रहा है। जीला कॉडिनेटर मनिस्कुमार गुपता ने बताया कि बालू नहीं मिलने से छड़ सेमेंट मस्दूर वर्ग लिफ्ट मसीन ट्रेक्टर ओनर सभी के सामने भुकमरी की इस्तितिक उठपन हो गई है जिससे बहुत ही विक्राल रूप ले लिया है बालू से लगबग 70% काम हो है इसलिए बालू उठाओ महत्वपून है तो ताजातरीन खबरों के लिए देखते रहे हैं डेली नियुद जारकन सबसे पहले सबसे तेच आरे 11203 को चितना में मीटिंग रखा गिया है मीटिंग का मुख्य कार यही है कि बालू को किसी तरह से प्री किया जाए और मानिय और बहुत से ट्रेक्टर ऐसा है कि जो अभी खिचाने के कगार पर है और इसमें जेतने भी मतलब एक दम जो निचले कटिगीरी के लेबर है उन लोग को कहीं भी काम मौम नहीं मिल रहा है इतना बुरा हाल हो चुका है कलोनी मिला है लेकिन बालू के अभाव के चलते कलोनी पूरा मकान नहीं बन पा रहा है और जो भी ट्रेक्टर वाले है ट्रेक्टर के रिलेटेड आपको राज मिस्तिरी होगा है चाहे जितने भी लोग है जैसे भी ओनर होगा है सब को काम नहीं मिल रहा है लेकिन हर हाल में मानिये मंत्री अनुरोध है कि बालू को चलवाय है बालू से समस्या बहुत तरह के है मिस्तिरी ने जीने खाने पा रहे है लेवर ने जीने खाने पा रहे है ट्रक्टर वाला के समस्या है छड़ सेमेट वाला के समस्या है लिफ्ट वाला के समस्या है सभी तरह के मनें बाधित है काम गरीब आदमी को घर में खाने का खर्ज ने जूट रहा है एदन साब बता रहे हैं ट्राक्टर वाले को किस्त नहीं भरा रहा है कलोनी वाले को घर नहीं बनने पारा है 5000 बालू में कोई नहीं बनाने पाएगा लेखे नोटिस भी आ रहा है बहुत तरह के समस्या है किसी को चालू कराने के लिए हम लोग आज बैठक रखे हैं इसमें मंत्री जी के तरफ से अस्वासान आया है कि आप लोग इसका बैठक कीजिए धंग से हम चालू कराएंगे और जो भी विपक्ष बोलेगा उसका कंडन करना जो यहां बालू उठा पे रुप पुन रुप से रुप लगा दिया गया है जिसके चलते हमारे गाव में जितना भी ट्रेक्टर है ट्रेक्टर के साथ जो लेबर काम करते हैं उस सारी लेबर समू के माध्यन से कर्ज सब दुगा हुआ है एक सबता काम करता है लोग तो यहां ट्रेक्टर ओनर को या ट्रेक्टर सब बालू उठाओ के लिए अगर चालू करवाते हैं तो विपक्ष के लोग आवाज उठाता है कि इन लोग दोनों भाई विलके बालू उतर प्रदेश बेश दिया और नदी को खोखला बना दिया आप सभी लोग समय पूछना च बारी और विधायक आवाज उठाते हैं कि सब नदी को खोखला कर दिया अगर यह बात का खंडन सभी अनरलोग मिलके करते हैं तो बालू का उठाओ यहां जल्द से जल्द सुरू होने का काम हो जाएगा और सब प्रशानी देरे-देरे दूर हो जाएगा सारा सरकारी योज इसी सब बात के साथ जो बात हम रखें आप लोगी बीच में आप लोगा सहमती बनता है सारे लोग कतम से कदम मिला के चलने के लिए तयार है तो बालू का काम बहुत जल्द सुरू हो जाएगा बस यही कहना है कि तीन-चार महिना से बालु बंद सहर में बालू पैसा राते हुए भी बालू नहीं मिल रहा है जिस विशे में लेवर को भुठमारी क्या स्थिति में है है आज अमारे यहां में चार गई है लेकिन सब की सब खढ़ दा है